नमस्कार आप देख रहे हैं medical माईक और मैं हूं आपके साथ सन्नी प्रियद रसी अभी हमारे साथ हैं सहर के जाने माने डॉक्टर और diabetes पे हर research में भाग लेने वाले और इंडिया के सुभिख्यात जाने माने कि ।क्तर अजयक उमार सर आपका मीडिकल माइक में बहुत-बहुत स्वागत है तुम्हारा सबसे पहला आपसे यहीं सवाल होगा कि diabetes क्या होता है? बिब्मारी में मुलत, किसी भी मरीज के शरीर में शुगर की मात्रा बर जाती है, जिसे आम तोर से हम चीनी कहते हैं अलागी चीनी कहना गलत होगा, क्योंकि चीनी में शुक्रोज और फ्रक्टोज दोनों होता है लेकिन डाइबिटीज में शुगर बढ़ता है जो की सुक्रोज होता है तो ये सबसे बड़ी चीज है जो हमें समझाने की जरूरत है जब आपके शरीर में चीनी की मात्रा बढ़ जाएगी शुगर की मात्रा बढ़ जाएगी और अगर बढ़ी रहेगी उसे आप नियंत्रित नहीं रखेंगे तो शरीर के विविन अंगों पे उसके बहुत सारे दूस प्रोभाव पर सकते हैं आपके हिर्दे पर उसका असर पर सकता है किड्नी पर असर पर सकता है आखों पर असर पर सकता है तो इसी को हम diabetes करते हैं और इसे नियंत्रण में रखना बहुत ही आवश्यक है सर मेरा अगला सवाल आपसे यह है कि जब किसी वेक्ति को diabetes हो जाता है तो अमूमन समान में तौर पे उनमें क्या लक्षन दिखाई पड़ते हैं बहुत सारे तो ऐसे मरीज होते हैं जिनका blood sugar 200, 300, 400 तक रहता और उन्हें कोई तकलीफ नहीं होती है कुछ कमजोरी लगी लेकिन जो diabetes के विशेश लक्षन है वो लक्षन वैसे होते हैं जिसमें बहुत ज्यादा पिशाब करने की आवशक्ता मैसूस होती है बहुत ज्यादा भूख लगती है और उसके बावजूद मरीज का वजन घटने लगता है उसके अलाबे अगर किसी व्यक्ति के आँखों की रोशनी में तेजी से गिरावट आ रही हो उसे बार-बार शरीर में घाव निकल रहा हो या कोई ऐसा घाव हो गया हो जो चूट ना रहा हो तो यह तमाम लक्षन डाइबिटीस के होते हैं और इन में से कोई भी लक्षन अगर दिखे और खासकर आपके परिवार में किसी को पहले से डाइबिटीस की विमारी है तो आपको जरूर अपना ब्लड शुगर चिक अप करवाना चाहिए और यह डाइबिटीस कर लेना चाहिए कि आपको डाइबिटीस है या नहीं सर बहुत सारे युवाओं में आजकल यह चिंताएं रह रही हैं और वो अक्सर बात भी करते सुने जाते हैं क्योंकि मैं भी एक युवा वर्ट से विलॉंग करता हूँ तो हम लोग अक्सर यह बाते सुनते हैं कि पहले जो है डाइबिटीस के जो केस होते थे वो 40 वर्ष के बाद ही शुरू होते थे लेकिन अभी के दौर में यह 30 साल के बाद शुरू हो जाते हैं जिससे जिवा काफी इससे चिंतित हैं कि क्या इसके कोई परभाव इसके असर हमारे वैवाहिक जीवन पर भी पड़ेगा कि हमारे बच्चू पर भी पड़ेगा तो इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे डाइबिटीस के संबन्द में यह बहुत ही एहम प्रश्न है और इसका उत्तर पूरे समाज को जानना बहुत ही आवश्यक है सबसे पहली बात यह है कि डाइबिटीस होने के लिए आपके अंदर एक जनेटिक बैक्राउंड होना चाहिए कि आपको उपर से ऐसा बना के भेजा गया है कि आपके अंदर डाइबिटीस होने की जीन है और आपका अगर वातावरन और वातावरन में आपका खान पान होता है आपका व्यायाम सामील होता है आपके जो मेंटल स्ट्रेस होते हैं मांसिक तनाव होते हैं वो सारी चीजें आपके वातावरन को बनाती हैं पहला अगर genetic background है और इसमें से बाकी एक चीज या सारी चीज मिल जाती है तो उसे diabetes होता है तो सबसे पहले आपको ये समझने की बात है कि पास्चात्य देशों की तुलना में हिंदुस्तान में diabetes ऐसे भी करीब एक दशक पहले होता है वहां अगर 50 और 60 के दशक में होता है तो यहां 30 और 40 के दशक में होता है उसके उपर से हमारे समाज में इतनी होड लग गई है सफलता प्राप्त करने की कि उसके वज़े से हमारे जो युवावर्ग के लोग हैं वो बहुत ही ज़्यादा मानसिक तनाव में रहते हैं और दूसरा जो आपने बहुत बड़ा चेंज देखा होगा कि जो खान पान की हमारी शैली पहले हुआ करती थी वो बिल्कुल बदल गई है लाइफ एस्टाइल में काफी चेंज़े जो गया है पहले हम जो है सो अपने खेतों की ऐसे भोजन करते थे जिसको बहुत ज़्यादा पॉलिशिंग नहीं किया जाता है पॉलिश्ट राइस रिफाइन वीट आज की तारीक में हम जितनी भी चीज़े खाते हैं या फास्ट पुड खाते हैं वो सारे रिफाइन होते हैं औरिजिनल प्रड़क्ट कुछ भी नहीं होता है उसकी वजह से डाइबीटीज होने की संभावना बहुत ज्यादा बढ़ जाती है प्रड़क्ट काने रहातों लेकिन होने के बाद आप उसे नियंदरन में रखें और दूसरी बात यह हो ही नहीं उसकी के लिए आप अपने ज्याबन शेली पहले से ठीक रखें और तीसरी बात है कि बच्चों पर उसका आसर पड़े नहीं पड़ेगा सबसे पहली बात समझना है जिन्ते करने की बात कि अगर किसी को डायबैती है तो सब्सकर दृट बच्पति ST&D जादा संभावना हो जाती है कि बच्चों में भी होगा लेकिन अगर किसी एक को है तो लगवक 50-60 प्रतिशत होता है तो इसको हम रिस्क करते हैं रिस्क करते हैं इस रिस्क के आधार पर आपको उसी साथ से अपनी जीवन सहली को परिवर्तित करना है सेर मेरा अगला सवाल आपसे यह है कि क्या बहुत सारे लोगों में यह जब बीमारी होती है डियाविटीज की समझ्या उत्पर होती है तो वह समझते हैं कि अब इससे हमको आजीवन इसके साथ रहना होगा तो वह कापी पैनिक रहते हैं तो इस सिचिवेशन में आप उन इससे प्रखेंगे तो आपके शरीर पे उसका कोई दुस्त प्रभाव नहीं पड़ेगा गलती लोग यह करते हैं कि शुरू के कई सालों तक एक साल दो साल पांच सालों तक कोई आयरुवेग खाने लगते हैं कोई मेथी करेला खाने लगते हैं कोई होमियोपैथी करने फिर यह हो जाता है कि उनके शरीर के सारे अंग दीरे-दीरे नुकसान होने लगते हैं तो सबसे एहन प्रश्ण यह उठता है कि हम जितनी जल्दी अपने डाइबिटीस को नियंत्रित करेंगे तो हमारा जो पैंक्रियास है जहां पर इंसुलीन बनता है वह आप यूं समझ ल सकते है इặt अर्ली हेता जितनी जल्दी आप जाबिटीस को निदूप करेंगे उतना ज्यादा आपको फाइदा होगा निराशा कि कोई बात नहीं है निराशा उन्हीं को यह बात को नहीं समझते हैं और अपने डायबिटीस को नियंद्रन में नहीं रखते हैं अगर किसी पेशेंट को अगर डाइबेटीज हो जाता है तो क्या वो पूंतर ठीक हो सकता है अगर आपकी डाइबेटीज की अवदी पांच साल से कम है और आप बहुत ही ज्यादा अपनी जीवन शैली में परिवर्तित करने का जज़वा रखते हैं तब यह बिल्कुल लीजिए 10 से 15 प्रतिसर्थ अपने शरीर के वजन को आप कम कीजिए जो आप कर सकते हैं अगर आप अभी जैसे मान लीजिए कि आप 2000 कैलोरी या 2500 कैलोरी रोज काते हैं उसकी बजाए आप 800 से 1200 कैलोरी का खाना खाएं लेकिन बैलेंस डाइट खाएं नियमित रूप से व्य लेकिन आप चाहेंगे कि 10 साल पुराना आप डाइबिटीज हो गया और तब मेरा वो डाइबिटीज रिवर्सल हो जाए वह संभब नहीं है दूसरी बात है कि आज की तारीक में बहुत सारी ऐसी नहीं नहीं दवाईयां आई हैं जो ना तो सिर्फ ब्लड शुगर को नियं और फिर अपने जीवन शहली में भी चुकी आप उतना ही योगदान दे रहे हैं तो यह सब बिलकुल इस बात पर निर्भर करता है कि यह तमाम जो व्यवस्था आप कर रहे हैं वो किस स्टेज में कर रहे हैं जितने अर्ली स्टेज में करेंगे उतना ज्यादा फाइदा हो फिर भी आपको डियामेटीज नहीं होगा तो यह बात समझने की है कि काफी अर्ली स्टेज में ही आप ही अपनी जीवन शहली में परिवर्तन लाने की कोशिश करेंगे बहुत-बहुत धन्यवाद सर आपका मेंकर मायिक में जुड़ने के लिए और इतनी अहम जानकारी दे प्राइव कोशिवर्त सिर्व ओजरो आपका मैं जैनलुण जयान जैनल करेंगने मेंगे सुट्धाग इल कि अasia झाल झाल